नमस्कार, आप देख रहे हैं kynpost.com। किसान आंदोलन में आज शुक्रवार को राष्ट्रीय लोकदल के नेता जयंत चौधरी BKU प्रवक्ता rakesh tikait से मिलने गाजीपुर बॉर्डर पहुंचे और कहा कि प्रधानमंत्री को इस मुद्दे पर बात करनी चाहिए और उन्हें किसानों का भरोसा जीतने की जरूरत है। आज मुजफ्फरपुर में किसान महापंचायत बुलाई गई है, जहां किसान परेड जैसा माहौल बनता दिखाई दे रहा है और ऐसी भी जानकारी मिल रही है कि किसान दिल्ली के लिए पैदल मार्च का ऐलान कर सकते हैं। वहीं पश्चिमी उत्तर प्रदेश अब किसान आंदोलन का नया गढ़ बनता दिख रहा है। इधर 26 जनवरी को ही लाल किले की हिंसा के बाद ये कयास लगाए जा रहे थे कि किसान आंदोलन का अंत अब शुरू हो चुका है और कुछ किसान संगठन और आंदोलन से जुड़े लोग वापस घर की ओर रुख भी कर रहे थे। लेकिन कल देर शाम हुई इस घटना के बाद पासा वापस पलट गया और रातों रात ही किसान फिर से वापस लौटने लगे हैं और रात 12 बजे तक 1000 ट्रैक्टर गाजीपुर बॉर्डर की ओर कूच कर रहे थे और फोर्स को मजबूरन पीछे हटना पड़ा। दरअसल कल शाम से ही पुलिस ने गाजीपुर और सिंघू बॉर्डर पर तैनाती तेज कर दी थी और rakesh tikait को नोटिस थमा दिया था। लेकिन लाठी और डंडा वाले बयान से विवादों में आए rakesh tikait ने इमोशनल होकर आंसू बहाने के बाद कहा कि मुझे मारने की साजिश रची जा रही है, मैं खुदकुशी कर लूंगा लेकिन देश के किसानों को बर्बाद नहीं होने दूंगा। इसके अलावा मीडिया रिपोर्ट्स में ये भी कहा गया कि बीजेपी विधायक के धरना स्थल पर पहुंचने से भी मामला वापस गर्मा गया था, जबकि किसान नेता धरना स्थल छोड़ने को राजी हो गए थे। kynpost.com के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। हमसे जुड़े रहने के लिए बेल आइकन दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर कीजिए।